नमस्कार, नक्षत्र दुनिया चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे केंद्र और त्रिकोण के भावों में गुरु ग्रह के द्वारा बनने वाले राजयोगों के विषय में, और ये जानेंगे कि किस प्रकार से गुरु ग्रह केंद्र और त्रिकोण के भावों में राजयोग का निर्माण करते हैं। अन्य भावों में भी यदि गुरु अच्छे फल देते हैं तो किस प्रकार से देते हैं, इसे समझने का प्रयास आज के वीडियो में हम करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, वीडियो ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक भी करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, गुरु ग्रह के सूत्रों पर विचार करने से पहले, गुरु ग्रह से संबंधित राजयोगों पर चर्चा करने से पहले हमें गुरु ग्रह को थोड़ा समझना होगा, ताकि जब हम इनके सूत्रों पर, इनके राजयोगों पर चर्चा करें तो समझने में आसानी हो। देखिए, किसी भी लग्न की कुंडली में गुरु ग्रह सर्वाधिक शुभ ग्रहों में से एक माने जाएंगे। हालांकि कुछ लग्नों में ये मारक ग्रह भी होते हैं, उन्हें भी हम जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि किन लग्नों में ये कारक होते हैं। देखिए, गुरु ग्रह मेष लग्न, वृश्चिक लग्न, कर्क लग्न, सिंह लग्न, धनु लग्न और मीन लग्न, इन लग्नों में ये कारक ग्रह माने जाते हैं। अन्य लग्नों में ये कारक नहीं होते, लेकिन अन्य लग्नों में भी यदि ये स्वगृही, मित्रग्रही या उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों। अब गुरु ग्रह की बात करें तो ये कर्क राशि में उच्च अवस्था के, इसके अलावा मकर राशि में नीच अवस्था के होते हैं। तो कर्क राशि में यदि बैठे हुए हैं तो निश्चित रूप से अच्छा फल देंगे अपनी दशा अंतर्दशा के दौरान। हालांकि मारक ग्रह नहीं होना चाहिए, जैसे कि कुंभ लग्न, तो कुंभ लग्न में क्या होता है कि गुरु ग्रह मारक ग्रह माने जाते हैं, ठीक है, तो हम वहाँ पर इनसे ज़्यादा अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते। लेकिन अन्य लग्नों में ये, जिनमें ये कारक होते हैं, और यदि ये स्वगृही, मित्रगृही, उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों, बलवान होकर, तो निश्चित रूप से अपनी दशा अंतर्दशा के दौरान अच्छा फल देते हैं। जिस भी भाव पर गुरु ग्रह की दृष्टि होती है, उस भाव से संबंधित बुराइयों में, उस भाव से संबंधित कमियों में, उस भाव से संबंधित नकारात्मक चीज़ों में कमी देखने को मिलती है। केवल नीच राशि नहीं होना चाहिए उस भाव में जहां पर गुरु की दृष्टि पड़ रही है या गुरु ग्रह बैठे हुए हों। ध्यान रखें कि गुरु ग्रह कुछ चीज़ों के कारक होते हैं, चाहे किसी भी लग्न की आपकी कुंडली है, जैसे गुरु धन के कारक, शिक्षा के कारक, इसके अलावा संतान के कारक, ज्ञान के कारक, मांगलिक कार्यों के कारक ग्रह हैं। तो किसी भी लग्न की कुंडली हो आपकी, तब गुरु ग्रह की स्थिति पर हमें विचार जरूर कर लेना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं पहले आज के सूत्र की, पहले राजयोग की, जिसके माध्यम से आपको ये पता चलेगा क्या गुरु ग्रह आपकी कुंडली में राजयोग कारक बन रहे हैं या नहीं। देखिए, यदि लग्न में कोई भी क्रूर ग्रह बैठा हुआ हो, आपकी किसी भी लग्न की कुंडली हो, लेकिन यदि लग्न में कोई भी क्रूर ग्रह बैठा हुआ हो और उस पर यदि उच्च के गुरु की मित्र दृष्टि पड़ जाए, फिर से सुनिए, लग्न में कोई भी क्रूर ग्रह हो या पापक ग्रह हो, उस पर उच्च के गुरु की मित्र दृष्टि पड़ जाए तो जातक को यह पराक्रमी, विख्यात, धनवान, सम्मानित और धन संपत्ति से युक्त राजतुल्य जातक जीवन व्यतीत करता है। यदि ये मित्र दृष्टि जा रही है तो निश्चित रूप से धन धान्य में बढ़ोतरी करने वाली दृष्टि होगी और जातक को अपने जीवन में उच्च स्तर पर ले जाने की क्षमता प्रदान करती है। जिस उदाहरण को मैंने लिया है ये एक वृश्चिक लग्न का उदाहरण है। अब वृश्चिक लग्न की बात करें तो वृश्चिक लग्न में तो गुरु ग्रह कारक ग्रह होते हैं। अब यहाँ पर लग्नेश मंगल अब लग्न में ही बैठे हुए हैं। अब लग्नेश यदि लग्न में ही यदि बलवान होकर बैठ जाए तो ये काफ़ी अच्छी और मजबूत स्थिति मानी जाएगी। अब गुरु ग्रह इस कुंडली में बैठे हुए हैं आपके नवम भाव में, लेकिन उच्च अवस्था के होकर, क्योंकि उच्च अवस्था के होकर जब गुरु बैठेंगे तो अपनी पांचवी दृष्टि से लग्न को देखेंगे, यानी ये लग्नेश के बल में बढ़ोतरी करने वाली दृष्टि होगी। जातक के जीवन में सकारात्मक परिणाम लेकर आएगी और जाता, जातक राजा तुल्य जीवन व्यतीत करेगा। मित्रों ध्यान रखें, राजा तुल्य जीवन व्यतीत करने का तात्पर्य क्या है? मतलब यह है कि जातक अपने जीवन में मान सम्मान और यह समाज में अच्छा अनुभव करे। इसके अलावा यानी उसे मान सम्मान अच्छा मिले, धन धान से परिपूर्ण हो जातक। इसके अलावा सरकारी क्षेत्रों में जातक किसी न किसी रूप में लाभ प्राप्त हो जाए, इससे आपको इसकी तुलना करनी चाहिए, ठीक है। हालाँकि किस मात्रा में ये चीज़ें रहेंगी ये निर्भर करेगा कुछ चीज़ों पर, जैसे कि गुरु ग्रह के पास और लग्नेश के पास बल होना चाहिए पहली बात, और इन ग्रहों की दशाएँ समयानुकूल यानी उचित समय पर आना चाहिए, क्योंकि यदि ग्रहों की दशाएँ उचित समय पर आएँगी तभी जाकर अपनी दशा अंतर्दशा में ये अच्छा लाभ कर सकती हैं। मित्रों आज का दूसरा सूत्र इस प्रकार से है। यदि केंद्र में गुरु ग्रह बैठे हुए हों, यदि किसी भी लग्न की आपकी कुंडली है, केंद्र में यदि गुरु ग्रह स्वक्षेत्री, मित्र क्षेत्री या बलवान होकर या अपनी उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों और कुंडली के नवम भाव में शुक्र ग्रह स्वगृही, मित्र ग्रही या उच्च राशि के होकर बैठ जाएँ, ध्यान रखें कि दोनों ग्रह बलवान होना चाहिए, तो ऐसा जातक धर्म कर्म में रुचि लेने वाला, न्यायिक कर्म करने वाला, जीवन में धन धान से युक्त होगा, पराक्रमी होगा, भाई बहनों का और इसके अलावा संतान का हित चाहने वाला ऐसा जातक माना जाएगा। जातक को अपने जीवन में संपूर्ण लाभ मिल पाएगा। संपूर्ण लाभ का तात्पर्य है कि जो गुरु ग्रह के पास बल है, जो शुक्र ग्रह के पास बल है, और आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह और गुरु ग्रह जिन चीज़ों के, जिन भावों के कारक ग्रह बने हुए हैं, उन भावों से संबंधित अप, लाभ अपनी दशा अंतर्दशा में दे पाने में सक्षम हो पाते हैं। मित्रों ध्यान रखें कि यदि ग्रह मार्गी होकर बैठे हुए हों तो इनके शुभ प्रभाव ज़्यादा अच्छे देखे जा सकते हैं, लेकिन कोई भी ग्रह यदि वक्री हो जाता है तो वक्री होने से होता यह है कि यदि स्वगृही, मित्रग्रही या उच्च राशि के होकर वक्री होते हैं तो शुभ प्रभाव में कमी आती है। इसके अलावा यदि मित्रग्रही होकर, फिर सुनिए, यदि ग्रह यदि स्वगृही, मित्रग्रही उच्च राशि के होकर वक्री होते हैं तो शुभत्व में कमी, यदि नीच राशि या शत्रु राशि के होकर वक्री होते हैं तो अशुभ प्रभाव में फिर कमी देखी जा सकती है। ये बात किसी भी ग्रह के संदर्भ में आप ले सकते हैं। और ध्यान रखें कि जब ग्रह वक्री होता है तो उसका प्रभाव कुछ देरी से मिले, इस बात की भी संभावना मिलती बनती है। इसके अलावा उस ग्रह के बल में बढ़ोतरी हो जाया करती है। अब आपको इसका शुभ परिणाम मिलेगा या नेगेटिव परिणाम मिलेगा, ये निर्भर करेगा कि ये ग्रह कुंडली में कारक ग्रह बन रहे हैं या नहीं। जो ग्रह कारक बनेगा उस ग्रह के आपको प्रभाव दिखाई देंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा कि शुभ ग्रह के शुभ प्रभाव और नकारात्मक ग्रह के नकारात्मक प्रभाव। लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे थे सूत्र के विषय में, तो हाँ, गुरु ग्रह यदि लग्न में हो और शुक्र ग्रह यदि नवम भाव में स्वगृही मित्र की उच्च राशि होकर बैठे हुए हैं, बलवान होकर, तो निश्चित रूप से जातक भाग्यशाली होगा और पराक्रमी होगा। मित्रों गुरु ग्रह से संबंधित आज का तीसरा सूत्र इस प्रकार से है। यदि गुरु ग्रह केंद्र और त्रिकोण के स्वामी बनकर, फिर सुनिए, गुरु ग्रह यदि केंद्र और त्रिकोण के स्वामी बनकर किसी शुभ ग्रह के साथ केंद्र अथवा त्रिकोण में बैठ जाए तो ये एक प्रकार का राजयोग बनता है। दशा अंतर्दशा के दौरान निश्चित रूप से गुरु ग्रह धन धान में बढ़ोतरी करने वाले, घर के सुखों में और इसके अलावा कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी करने वाले, यानी जो भी आपकी स्थिति है उसमें निश्चित रूप से बल, उसमें वृद्धि करने वाले ये होंगे। इनकी दशा अंतर्दशा निश्चित रूप से लाभकारी सिद्ध होगी यदि ग्रह के पास बल है और अस्त नहीं है। इसके अलावा गुरु ग्रह पर किसी पापक ग्रह यानी बलवान पापक ग्रह की दृष्टि ना हो। आइए उदाहरण पूर्वक हम जानते हैं। देखिए, समझने के लिए यहाँ पर मैंने एक मीन लग्न की कुंडली ली हुई है। यदि हम मीन लग्न की कुंडली की बात करें तो गुरु महाराज यहाँ पर दो घरों के स्वामी बनते हैं, लग्न के स्वामी और दसम भाव के स्वामी। देखिए, ग्रह जब अशुभ ग्रह विशेष रूप से यदि दो केंद्र का स्वामी बनता है, यानी दो केंद्र के घरों से मिल जाते हैं, तो कहीं ना कहीं केंद्राधिपति दोष वाली स्थिति भी निर्मित होती है। लेकिन हमने यहाँ बात कर रहे हैं गुरु, क्योंकि हम यहाँ अकेले नहीं बैठे हुए हैं, ठीक है। दोष लगता है, हालांकि शुभ ग्रह जब केंद्र में बैठे हुए हों और विशेष रूप से केंद्र के घरों के स्वामी होकर केंद्र के घर में बैठ जाए तो निश्चित रूप से उस भाव की हानि ग्रह करने लगते हैं, ठीक है। विशेष रूप से शुभ ग्रह की आप बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर ग्रह अकेला नहीं है, चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है, यानी गज केसरी योग का निर्माण गुरु महाराज यहाँ पर कर रहे हैं, जिसके कारण ये भावनाश नहीं करेंगे। कहीं ना कहीं गज केसरी योग के कारण घर के सुखों में वृद्धि होगी। इसके अलावा जातक का को मकान, भूमि, भवन, वाहन का सुख अच्छा प्राप्त होगा, जनता का समर्थन प्राप्त होगा। कोई भी कार्य क्षेत्र जहाँ पर वह कार्य कर रहा है वहाँ पर सामाजिक स्थिति अच्छी रहेगी, मान सम्मान और यश मिलता रहेगा, धन धान से जातक युक्त होगा, नौकरी इत्यादि में जातक को ये स्थिति लाभ प्रदान करने वाली ही मानी जाएगी, यानी ये गुरु कहीं ना कहीं जातक को लाभ ही देंगे। ध्यान रखिएगा कि गुरु महाराज यदि अकेले बैठ जाएं दो घरों के स्वामी बनकर, या फिर दूसरे पांचवें, सातवें या ग्यारहवें भाव के स्वामी बनकर अकेले बैठ जाएं, या जिन भावों में कारक ग्रह होते हैं उन भावों के अंदर यदि अकेले बैठ जाएं तो उस भाव संबंधी हानि कई बार करने लग जाते हैं, लेकिन इनकी दृष्टि फिर भी सदा सुफलदायी बनी रहती है। रही सवाल रहा सवाल गुरु और चंद्र का योग का, तो ध्यान रखिए गज के योग का निर्माण होगा ये और निश्चित रूप से राजयोग कारक स्थिति बनती है। मित्रों, आज का चौथा सूत्र इस प्रकार से, यदि गुरु ग्रह केंद्र के घरों में यानी पहले, चौथे, सातवें और दसवें घर में स्वक्षेत्री होकर यानी धनु राशि के होकर या मीन राशि के होकर अथवा अपनी उच्च राशि यानी कर्क राशि के होकर कुंडली के लग्न भाव, चतुर्थ भाव, सप्तम भाव या दसम भाव में बैठ जाएं तो ये स्थिति राजयोग कारक होगी। क्योंकि गुरु ग्रह यदि स्वगृही होकर या फिर अपनी उच्च राशि के होकर केंद्र के घरों में यदि बैठ जाएंगे तो ये बनता है हंस नामक एक पंच महापुरुष राजयोग। इस राजयोग के कारण जीवन में मान सम्मान यश अच्छा रहेगा, पद प्रतिष्ठा बनी रहेगी, विशेष रूप से गुरु ग्रह की दशा अंतर्दशा के दौरान। यदि गुरु कुंडली में कारक ग्रह बन रहे हैं तो निश्चित रूप से इनकी दशा अंतर्दशा लाभकारी सिद्ध होगी।
ग्रह के पास ध्यान रखें कि लाभ लेने के लिए बल होना चाहिए, क्योंकि ग्रह के पास बल होगा और पाप रहित होकर यदि ग्रह बैठा हुआ होगा और इनकी दशा अंतर्दशा उचित समय पर आ जाएगी, तब जीवन में लाभ मिल पाएगा। क्योंकि कई बार होता यह है कि गुरु ग्रह मान लीजिए कि हंस नामक पंच महापुरुष राजयोग बनाकर बैठ रहे हैं, ठीक है, आपकी कुंडली में हो सकता है इस प्रकार का राजयोग हो, लेकिन कई लोगों की शिकायत हो सकती है कि उन्हें इस राजयोग का लाभ मिल ही नहीं पा रहा है। देखिए, इसके बहुत सारे कारण हैं। आपको सबसे पहले देखना होगा कि गुरु कारक है या नहीं। गुरु यदि कारक हैं तो एक पॉइंट हुआ कि हाँ, इसका लाभ मिल सकता है। दूसरा, आपको देखना होगा कि इनके पास बल कितना है, ये बलवान है या नहीं, अस्त तो नहीं है, पापक ग्रहों से दृष्ट या युत तो नहीं हो रहे हैं, या पापक ग्रहों से दृष्ट या युत हो रहे हैं तो क्या कमजोर तो नहीं पड़ रहे हैं, ठीक है, ये देखना होगा। इसके अलावा ये देखना होगा क्या इनकी महादशा उचित समय पर आ रही है या नहीं, क्योंकि कई बार होता ही है कि महादशा या तो बचपन में निकल गई होती है या फिर बुढ़ापे वाली स्थिति में आ रही होती है। तो होता क्या, देखिए, अच्छे ग्रहों की दशाएं जब यदि उचित समय पर नहीं आएंगी तो अच्छे योगों के बावजूद उनका लाभ नहीं मिल पाएगा। क्योंकि मान लीजिए बुढ़ापे की अवस्था में काफ़ी व्यक्ति का शरीर जर्जर हो चुका, उस समय अगर ग्रह की दशा आ रही है तो उसका कोई विशेष लाभ नहीं मिल पाता, ठीक है, क्योंकि जातक उसका लाभ लेने में अपने आप को समर्थ महसूस नहीं करता। तो ये सारी स्थितियां आपको देखनी होगी। मित्रों, अगला सूत्र इस प्रकार से, यदि आपकी कुंडली में गुरु ग्रह केंद्र में अथवा त्रिकोण के भावों में बैठे हुए हों, केंद्र या त्रिकोण के भावों में कोई भी भाव हो सकता है, पहले भाव में, चौथे भाव में, पंचम भाव में, सप्तम भाव में, नवम भाव में, दसम भाव में, ठीक है, तो आप देख लीजिए केंद्र या त्रिकोण के भावों में गुरु ग्रह बैठे हुए हों, उस पर बुध की दृष्टि पड़ जाए या बुध की पर या बुध पर गुरु ग्रह की दृष्टि पड़ जाए, ठीक है, या गुरु की बुध पर दृष्टि हो या बुध की गुरु पर दृष्टि हो, क्योंकि बुध ग्रह के पास केवल एक ही दृष्टि होती है, जैसा आप जानते हैं सातवीं दृष्टि, और गुरु महाराज के पास होती है तीन दृष्टियां, पांचवी, सातवीं और नवीं दृष्टि। तो गुरु ग्रह और बुध ग्रह का यदि दृष्टि संबंध हो, दोनों ग्रह मजबूत हों, तो निश्चित रूप से काफ़ी अच्छी अवस्था मानी जाएगी। देखिए, बुध बुद्धि के कारक, वाणी के कारक और तर्क शक्ति के कारक, गुरु ज्ञान के कारक, धर्म के कारक, धन के कारक, शिक्षा के कारक, मांगलिक कार्यों के कारक। यदि इनका आपस में दृष्टि संबंध बनता है तो निश्चित रूप से जीवन में धन वैभव अच्छा रहेगा, बुद्धि चातुर्य अच्छा रहेगा, बुद्धि सकारात्मकता, बुद्धि में सकारात्मकता बनी रहेगी और जातक अपने बुद्धि बल के द्वारा ज्ञान का उपयोग सही दिशा में कर पाएगा। ध्यान रखें, जो मैंने बात की है इसके लिए आपको लग्न भाव, पंचम भाव, लग्नेश, पंचमेश और लग्न भाव पंचम भाव पर पड़ने वाले ग्रहों का प्रभाव अवश्य ही चेक कर लेना चाहिए। आइए अगले सूत्र पर विचार करते हैं। मित्रों, आज का छठा सूत्र इस प्रकार से, ध्यान रखें हम बात कर रहे हैं गुरु से बनने वाले राजयोगों के विषय में, विशेष रूप से केंद्र और त्रिकोण के भावों में। लेकिन जो सूत्र अब हम ले रहे हैं ये केंद्र और त्रिकोण से संबंधित तो नहीं है, लेकिन राजयोग के समान फलदायी माना गया है। आइए समझते हैं। देखिए, किसी भी लग्न की कुंडली में यदि गुरु ग्रह पराक्रम भाव में स्वाग्रही, मित्र ग्रही या उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों, उसी प्रकार शुक्र ग्रह कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हुए हों, स्वाग्रही, मित्रग्रही या उच्च राशि के होकर शुक्र महाराज बैठ सकते हैं। यानी गुरु के तीसरे भाव में अच्छी बलवान स्थिति और कुंडली के अष्टम भाव में शुक्र की अच्छी और बलवान स्थिति निश्चित रूप से राजयोग कारक होगी। समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा अच्छी रहेगी और जातक किसी न किसी कार्य के द्वारा समाज में नाम और यश अर्जित करेगा। वैदिक ज्योतिष के अंदर, ठीक है, धर्मशास्त्रों के अंदर या आध्यात्मिक क्षेत्रों के अंदर या किसी भी गुण विषय के अंदर जातक की दक्षता क्षमता अच्छी रहेगी और जिसके परिणाम स्वरूप, जिसके कार्यों को करने के कारण जीवन में कहीं ना कहीं उपलब्धियाँ जातक अर्जित कर पाएगा। इस बात की प्रबल संभावना बनती है और ये स्थिति राजयोग कारक स्थिति बनती है, यानी राजयोग के समान फल देने वाली आप इसे मान सकते हैं। आइए अगले सूत्र पर विचार करते हैं। यदि उच्च के चंद्रमा पर जो कि पाप रहित हो, पाप रहित होने का तात्पर्य यह है कि उस पर किसी पापक ग्रह की दृष्टि ना हो और पापक ग्रह से वह युत ना हो, तो यदि आपकी कुंडली में उच्च के चंद्रमा पर कहीं से भी बलवान गुरु की दृष्टि पड़ जाए तो जीवन में मान सम्मान अच्छा होगा, जातक अच्छा प्रशासनिक अधिकारी बन सकता है या प्रशासनिक क्षेत्रों में जातक को लाभ मिल सकता है, यानी शासकीय क्षेत्रों में किसी न किसी रूप में जातक को लाभ मिल सकता है। इसके अलावा गुरु की दृष्टि पड़ जाने के कारण चंद्रमा के शुभत्व में बढ़ोतरी होगी। चंद्रमा जिस भाव का कारक ग्रह बना हुआ है उस भाव से संबंधित लाभ जातक को मिल सकता है, इस बात की प्रबल संभावना बनती है। यानी उच्च के चंद्रमा पर गुरु की दृष्टि का पड़ना बेहद शुभ माना गया है। अब उच्च के चंद्रमा जिस भाव में बैठे हुए हैं उस भाव से संबंधित कार्यों में भी जातक को लाभ प्राप्त हो, इस बात की भी प्रबल संभावना बनती है। उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पर एक सिंह लग्न की कुंडली का सहारा लिया है। अब देखिए, सिंह लग्न की कुंडली की यदि हम बात करें तो गुरु ग्रह यहाँ पर कारक होते हैं और चंद्रमा भी कारक होते हैं। हालांकि चंद्रमा यहाँ पर बारहवें घर के स्वामी बनते हैं तो कारक ग्रह तो नहीं माने जाएंगे क्योंकि ट्वेल्थ हाउस के स्वामी है, लेकिन नैसर्गिक रूप से कहीं ना कहीं ये सूर्य के मित्र होने के कारण ज़्यादा नेगेटिव प्रभाव नहीं देंगे, उतना नकारात्मक प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। देखिए, गुरु ग्रह यहाँ पर कुंडली के चतुर्थ भाव में बैठे हुए हैं, मित्र राशि के होकर मंगल की राशि में, जबकि चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा उच्च अवस्था के होकर दसम भाव में बैठे हुए हैं। तो अतः इस जातक को विदेश भाव से संबंधित, क्योंकि विदेश भाव में इनकी राशि आ रही है चंद्रमा की, ठीक है, तो विदेश स्थानों से संबंधित कार्यों में या फिर जातक को कहीं भी घर से गृह घर से गृह स्थान से दूर रह रहा वहाँ संबंधित कार्यों में जातक को लाभ मिल सकता है, ठीक है। या फिर कह सकते हैं कि ट्वेल्थ हाउस से संबंधित दिक्कत परेशानियों में उसे राहत भी देखने को यहाँ पर मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर गुरु महाराज कारक ग्रह बनकर चंद्रमा जो कि व्यय भाव का स्वामी था उसकी अशुभता को कहीं ना कहीं दूर कर रहे हैं। अब क्योंकि ग्रह उच्च अवस्था का हो गया है तो और चतुर्थ भाव को देख रहा है तो कहीं चौथे भाव से संबंधित चीज़ों में यानी भूमि भवन वाहन से संबंधित कार्यों में भी जातक को लाभ प्राप्त हो, इस बात की भी संभावना बनेगी। हालांकि उच्च का चंद्रमा है और चतुर्थ भाव में कारक ग्रह होता है, लेकिन राशि यहाँ पर वृश्चिक क्योंकि आ रही है जो कि चंद्रमा की नीच राशि है, लेकिन चंद्रमा स्वयं नीच अवस्था के नहीं है, इस बात को हमें समझना होगा। और गुरु ग्रह से दृष्ट हो गए और गुरु क्योंकि ऑलरेडी चौथे घर में बैठे हुए हैं तो इसका तात्पर्य यह है कि जातक के जन्म के बाद निश्चित रूप से माता पिता की आर्थिक उन्नति हुई होगी, इस बात की तरफ भी ये संकेत करता है। मित्रों, आज का आठवां सूत्र इस प्रकार से, यदि शनि और गुरु के मध्य सारे ग्रह आ जाएं, यानी विशेष रूप से हम शुभ ग्रहों की बात कर रहे हैं, शनि और गुरु के मध्य सारे शुभ ग्रह यदि आ जाएं तो ये स्थिति भी जीवन में मान सम्मान और यश को अच्छा करेगी। जातक न्यायशील होगा, जीवन में प्रगति करेगा, धन धान से परिपूर्ण जातक रह पाएगा। इस बात की भी प्रबल संभावना बनती है, क्योंकि गुरु ज्ञान के कारक, धर्म के कारक, धन के कारक, मान सम्मान और यश के कारक हैं। जबकि शनि ग्रह की बात करें तो न्याय के कारक, परिश्रम के कारक हैं। यहाँ पर मैंने किसी लग्न को नहीं लिया, लेकिन शनि ग्रह को लिख दिया कुंडली के पंचम भाव में। जब ये पंचम भाव में बैठेंगे तो अपनी सातवीं दृष्टि से गुरु को देखेंगे और गुरु को लिखा है कुंडली के एकादश भाव में। अब एकादश भाव में भी गुरु महाराज जब बैठेंगे तो समानता अच्छा रिजल्ट ये करेंगे यहाँ पर, और जातक को पराक्रमी बनाएंगे, शिक्षा संतान से युक्त करेंगे और इसके अलावा जातक का वैवाहिक जीवन अच्छा करने का प्रयास करेंगे। हालांकि शनि की तीसरी दृष्टि कुंडली के सप्तम भाव पर जाएगी तो कहीं ना कहीं यदि ये सत्व दृष्टि हुई तो नेगेटिव प्रभाव उत्पन्न करती है, लेकिन गुरु की दृष्टि पड़ जाने के कारण अशुभता में कमी निश्चित रूप से आएगी और कहीं ना कहीं शनि और गुरु आपस में दृष्टि संबंध बनाएंगे और इनके बीच में यदि ग्रह आते हैं तब भी जातक अपने जीवन काल में धन धान से युक्त होगा और ये स्थिति भी एक प्रकार की राजयोगकारक स्थिति ही मानी जाएगी। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु ग्रह का लग्नेश के साथ, पंचमेश के साथ अथवा भाग्येश के साथ राशि परिवर्तन हो जाए, यानी दोनों एक दूसरे के भाव में आकर बैठ जाए, बशर्ते कि कोई ग्रह नीच अवस्था का ना हो, तो निश्चित रूप से ये स्थिति राजयोग कारक होगी, क्योंकि लग्नेश, पंचमेश और भाग्येश तीनों ग्रह यहाँ पर त्रिकोण भाव के स्वामी बनते हैं और त्रिकोण भाव के स्वामी के साथ गुरु का राशि परिवर्तन होना ये बेहद ही शुभ संकेत है और दशा अंतर्दशा इस स्थिति में लाभकारी साबित होगी। कहीं ना कहीं जातक को इसके शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। मित्रों, आज का दसवां सूत्र इस प्रकार से है, यदि गुरु ग्रह का केंद्र के स्वामियों के साथ राशि परिवर्तन हो जाए, यानी गुरु का कुंडली के चतुर्थ भाव के स्वामी के साथ, सप्तम भाव के स्वामी के साथ या कुंडली के दसम भाव के स्वामी के साथ राशि परिवर्तन हो जाए, तो देखिए केंद्र के स्वामियों के साथ गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन होना ये भी बेहद शुभ संकेत माना जाएगा, बशर्ते कि कोई ग्रह नीच अवस्था का ना हो। गुरु ग्रह का केंद्र के साथ, केंद्र के स्वामी के साथ या त्रिकोण के स्वामी के साथ राशि परिवर्तन होना निश्चित रूप से लाभप्रद होगा। दशा अंतर्दशा लाभकारी सिद्ध हो, इस बात की भी प्रबल संभावना बनती है। हालांकि आपको ये ध्यान रखना होगा कि कोई भी ग्रह नीच अवस्था का नहीं हो। इसके अलावा गुरु ग्रह के पास बल होना चाहिए और ग्रह पीड़ित नहीं होना चाहिए। तो मित्रों, आज की वीडियो में हमने चर्चा करी कि गुरु ग्रह किस प्रकार से केंद्र और त्रिकोण के भावों में या अन्य भावों में बैठकर राजयोग का निर्माण करते हैं। इसके अलावा भी कई प्रकार की स्थितियां बनती हैं जिसमें गुरु ग्रह के द्वारा राजयोग का निर्माण होता है, जिन पर चर्चा हम आगामी वीडियो में करेंगे। यदि आपको वीडियो ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।